एसटीएफ को एक शानदार सफलता मिली है। एसटीएफ ने वन्य जीवों की तस्करी करने वाले दो गिरोह के करीब एक दर्जन लोगों को गिरफ्तार किया है। इनमें चार महिलाएँ भी हैं। गिरोह से एक सुनहरा उल्लू और एक दो मुहा सांप बरामद किया गया है। मंगलवार को एसटीएफ एसपी ने इसका खुलासा किया है। एसटीएफ एसपी गीतेश गर्ग के मुताबिक एसटीएफ को सूचना मिली थी कि कुछ लोग वन्य जीवों की तस्करी में लिप्त हैं। सूचना के आधार पर एसटीएफ की टीम ने दो अलग अलग गिरोह के 10 सदस्यों को गिरफ्तार किया है। इनमें से एक गिरोह से दुर्लभ प्रजाति का सुनहरा उल्लू बरामद किया गया है, जबकि दूसरे गिरोह से साढ़े छह किलो वजन का रेड सैंड बोआ यानी दो मुहा सांप बरामद किया गया है। शुरुआती जांच में पता चला है कि इन दोनों दुर्लभ प्राणियों को गिरोह के सदस्य एक एक करोड़ रुपए में वन्य जीवों की तस्करी करने वालों को बेचना चाहते थे। इनकी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में कीमत तीन से चार करोड़ बताई जा रही है। उल्लू का उपयोग तांत्रिक क्रिया में किए जाने की जानकारी मिली है, जबकि दो मुहे सांप का इस्तेमाल मेडिसिन बनाने में किया जाता है। एसटीएफ निरीक्षक दीपिका शिंदे के मुताबिक आरोपियों से पूछताछ की जा रही है और उनके कनेक्शन तलाशे जा रहे हैं। दोनों दुर्लभ प्राणियों को वन विभाग को सौंप दिया गया है। आरोपियों के खिलाफ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कार्रवाई की जा रही है। उज्जैन से राजेंद्र परिहार की रिपोर्ट।
एसटीएफ के द्वारा दुर्लभ वन प्राणियों का रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया है। सूचना मिली थी, सूचना पर छह लोगों से एक दो मुहा सांप रेड सैंड बोआ उसको रेस्क्यू कराया गया वन विभाग के सहयोग से। इसके अलावा चार लोगों से एक सुनहरा उल्लू गोल्डन ईगल आउल बोलते हैं, वो भी वन विभाग के सहयोग से रेस्क्यू कराया गया है।
ये कौन लोग थे कहाँ के लोग?
आ, ये सब अलग अलग जगह के लोग हैं और मिलकर के सब काम करते थे।
इनका मुख्य उद्देश्य क्या था?
बेचने के लिए ये तो चूँकि अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में इसकी बहुत ज़्यादा कीमत रहती है, ये कुछ दवाओं में उपयोग करते हैं। इसके अलावा आउल का उपयोग तांत्रिक क्रियाओं में होता है, तो करोड़ों में इसकी कीमत मिलती है इन लोगों को, तो बेचने का प्रयास ये लोग कर रहे थे।